नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पौरानिक लोग पर आप सभी को नवरात्री व्रत की हारदिक शुभ काम नाएं दोस्तों नवरात्री के पावन दिनों में सभी भक्त माता रानी की किरपा पाना चाहते हैं जिसके लिए भक्त माता की बड़े ही मन से पूजा अर्चना करते हैं पर दोस्तों भक्तों को ये नहीं पता चल पाता है कि वो लोग भक्ती सही तरीके से कर रहे हैं पूजा सही कर रहे हैं की नहीं और माता रानी उनसे खुश है की नहीं तो दोस्तों आपकी इसी परेशानी को दूर करने के लिए आज हम आपको बताने जा। रहे है वो खास संकेट जो बताएंगे कि आपकी पूझा भक्ती से मातारानी प्रसन्न है की नहीं। तो चलिए दोस्तों मातारानी का ध्यान करते हुए शुरू करते हैं आज की विडियो। दोस्तों नवरात्रों के दिनों में अगर मिल जाए आपको। यह खास संकेट तो समझ जाए की मा दुरगा आपके घर में आचुकी है। यह संकेट बताते हैं की मा दुरगा का आशिरवाद आपको प्राप्त होने वाला है। दोस्तों पहला संकेट है जब आप कलश स्थापना करते हैं तो जो से निकली। हर्याली बहुत ही शुभ मानी गई है। कहा जाता है की जो से निकली हर्याली हमारे भविश में होने वाले अच्छे और बुरे होने का संकेट देती है। यह सभी बाते हमारे आने वाले साल का भविश बताती है। यदि आपने जो बोए हुए है और वो किसी कारण वश उब नहीं पाए हैं तो यह संकेट बड़ा ही मनहूस माना गया है। कहा जाता है कि नवरात्रों में जो अगर सूख जाते हैं या बढ़ते नहीं हैं तो आपको समझ लेना चाहिए कि यह साल आपका खरा जाने वाला है। तथा घर में कोई बीमारी आने वाली है और आपके घर की कमाई घटने वाली है। दोस्तों यह धन हानी का संकेट माना गया है। क्योंकि आपने कोई ना कोई गलती ऐसी कर दी होगी जिसके कारण मातारानी नाराज हो गई। है। दोस्तों इस दुख और चिंता से बचने के लिए मातारानी से आप शमा अवश्य मांग ले। कि आप से जो भी भूल हुई हो माता उसे माफ कर दे। दोस्तों मा अपने भक्तों को अवश्य माफ करती है एक मा ही होती है जो अपने। बच्चों को गलती होने पर माफ करती है। इसलिए मातारानी से अपनी गलती की माफी अवश्य मांग ले। दोस्तों मया वैशनों अपने भक्तों को कभी निराश ही नहीं करती बलकि उन्हें धन धान्य से और खुशियों से परिपूर्ण बना देती है और दोस्तों यदि जो हरे भरे हो जाते हैं तो यह शुब संकेत होता है इससे आने वाले समय में आपको बहुत ज्यादा ही धन ल में अगर मिट्टी में दबा दिया जाए तो घर में सुख सम्रिधी आती है और माता लक्षमी आपके घर दोड़ी चली आती है मित्रों जों के अंदर हमेशा एक रुपय का सिक्का अवश्य डालना चाहिए जों को खाली नहीं रखना चाहिए इससे माता का आशिरवाद कोई भी संकट नहीं आता दोस्तों नंबर दो यदि आपकी मींड नवरात्रों के दौरान सुबह चार बजे के आसपास खुलती है तो इसे बड़ा ही शुग संकेत माना जाता है क्योंकि यह समय ब्रहमा मुहूर्थ कहलाता है इस समय देवी शक्ति अपने सच्चे भक्तों को ही दर्शन देने जाती है इस समय उठाना मतलब माता की कृपा प्राप्त करने के बराबर माना गया है यह संकेत बताते हैं कि माता की सच्ची भक्ती का प्रभाव आपके उपर हो चुका है और माता रानी आपको जल्दी ही कोई खुश्कवरी देने वाली है आपकी तो दोस्तो अगर आपकी नींद न भी खुले तो भी नवरात्री के शुब दिनों में सुबह चार बजे उठने का प्रयास जरूर करें दोस्तो नमबर तीन यदी नवरात्री में आपका मन प्रसन होने लगे पूजा पाठ में आपका मन लगने लगे पूजा करते समय मन का शांत होना यह दर्शाता है कि आपको बहुत जल्द मा की कृपा प्राप्थ होने वाली है माता रानी आपकी भगती से बहुत खुश है आपकी भगती माता रानी को आनंद दे रही है ऐसे व्यक्ति को समझ जाना चाहिए कि उसके जीवन में अब अच्छा समया आने वाला है दोस्तों नमबर चार नवरात्रों के दौरान अगर मा के गले से फूल गिर जाए और जोंके हरे भरे पत्ते अगर बिन हवा के हिल जाए तो इसे अती उत्तम माना गया है यह संकेत बताता है कि माता रानी का आगमन आपके घर में अस्थाए रूप से हो चुका है और आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्थ होने वाली है यह संकेत कुछ खास लोगों को ही दिखाई देते हैं दोस्तों माना जाता है कि पूजा करते समय अगर धुआ अधिक बढ़ जाए तो इससे यह पता चलता है कि आपके घर से गरीबी हमेशा हमेशा के लिए जाने वाली है भूत प्रेट आत्माएं अब आपके घर से हमेशा के लिए जाने वाले है पूजा करते समय धुने का अधिक होना बहुत ही शुब और मंगलकारी माना गया है यह संकेट भविश्य में अच्छे परिनाम को दर्शाते हैं दोस्तो नमबर पांच द्वार पर गाय का आना वेदों में बताया जाता है कि नवरात्री के दौरान गाय माता का घर में आना बड़ा ही शुब संकेट माना गया है नवरात्री में द्वार पर गाय का आना अत्यंत शुब है यदि आपके भी द्वार पर गाय आती है तो गाय माता के माथे पर कुमकुम लगाना ना भूले तथा गाय को रोटी फल्चारा जरूर खिलाएं इससे मा दुर्गा अत्यंत प्रसंद होंगी और आपकी जोली खुशियों से भर देंगी ग्वार पर गाय का बार-बार आना भी जीवन में आने वाले अच्छे संकेतों की ओर इशारा करता है दोस्तो अगर आपके सपनों में मा दुर्गा दिखाई देती है अर्थात कोई भी देवी अगर आपके सपनों में दिखाई देती है तो बड़ा ही शुभ माना गया है नवरात्र के पावन अफसर पर माता के दर्शन कुछ खास भक्तों को ही होते हैं ये सपने कभी किसी को बताए नहीं और यदि माता की सवारी शेर रात्री में सपने में बार बार दिखाई देता है तो मा दुर्गा आपसे प्रसन्न है यह संकेट बताते हैं कि जल्द ही आपकी कोई मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी और आपके शत्रूं का नाश हो जाएगा शत्रू आपके नाम से ही धर्थर कामपने लगेगा दोस्तो मा दुर्गा का वाहन शेर है इसलिए रात्री में शेर का दिखाई देना अत्यंत शुब संकेट होता है दोस्तो नमबर साथ यदि कोई छोटी कन्या आपको सुभा सुभा लाल वस्त्रधारण किये हुए दिखाई देती है तो आपने साक्षात्मा दुर्गा के दर्शन किये है यदि नवरात्रों में सबसे पहले आपके घर में कन्याओ का आगमन हो जाए तो समझो आपको दुनिया की कोई भी शक्ति ब्रहांड की कोई भी शक्ति आपको करोर्पती होने से नहीं रोक सकती है आपके जीवन में आपके घर में माता लक्षमी का आगमन होने वाला है आप दिन दुगनी राद चौगुनी तरक्की करेंगे अब आप खुशियां मनाएं और मिठाईयां बाटे दोस्तो ऐसे में कन्याव को भरपूर तरीके से खुश रखें और उनका आगमन दूद से चरन धुला कर करें पूजन में कोई भी कंजूसी न करें दोस्तो मातारानी आपको यह संकेत दे रही है कि अब आपका बुरा समय समाप्थ हो चुका है अब जीवन में सुख समर्द्धी के द्वार खुल जाएंगे दोस्तो नमबर आठ घर पर उल्लू का आना यदि मा लक्षमी का वाहन उल्लू नवरात्री में आपके घर पर आकर बैठ जाए तो यह भी शुब संकेत है इसका अर्थ है कि मा लक्षमी का आपके घर में प्रवेश हो चुका है और आपकी आर्थिक स्थिती और मजबूत होगी लेकिन याद रहे उल्लू नवरात्री और दीपावली पर आना भी बहुत ही शुब माना जाता है गंटियों की आवाज सुनाई दे जाए या शंख की आवाज सुनाई दे जाए तथा कोई भजन सुनाई दे जाए तो बड़ा ही शुब संकेत माना गया है इससे यह पता चलता है कि मातारानी आपकी भक्ती से बहुत प्रसन्न है और आपके जीवन में सभी नकारात मक्ता का नाश होने वाला है तथा माता लक्षमी की कृपा आपको प्राप्थ होने वाली है दोस्तों नवरात्रों के दौरान घर में काली चीटियों का दिखना लंबी-लंबी लाइन बना कर मुह में खाना ले जाते हुए चीटियों को देखना अच्छा संकेट माना गया है और यदि मंदिर में पूजा करते समय कोई छिपकली आदी दिखाई दे जाए या मंदिर के स्थान की ओर छिपकली चली जाए तो बड़ा ही शुब संकेट माना गया है इससे यह पता चलता है कि आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्थ होने वाली है मा का आशिरवाद आपको मिलने वाला है नवरात्रों के गवरान मंदिर में छिपकली का देखना बहुत ही शुब संकेट माना गया है आपकी भक्ती का फल आपको शीघ्र ही मिलने वाला है क्योंकि छिपकली को माता लक्षमी का प्रतीक माना गया है किसी शुब अवसर पर छिपकली का दिखना मंदलकारी माना गया है और नवरात्री में छिपकली का मंदिर में देखना साक्षात देवी लक्षमी का स्वरूप माना गया है दोस्तों यह थी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सबस्क्राइब जक्रूर करे और दोस्तों अगर आप वाकई में मा वैशनों की कृपा पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखे